Hello friends, kitchen queen channel का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं एक पाव आटा से बहुत सारे ढेर सारे नाश्ता, जो कि बहुत हेल्दी और टेस्टी भी बनाए हैं। इस तरह से आप बरसात के सीज़न में बना के खा सकते हैं, परिवार के साथ एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग आलू को धो कर अच्छा से उबाल लेंगे। दो से तीन सीटी लगाइएगा तेज़ आँच में। छोटी गिलास से एक गिलास पानी दे रहे हैं और तीन सीटी में तेज़ आँच पे अच्छा से आलू हो जाएगा। ज़्यादा आलू रहता है तो दो ही सीटी में सीज जाता है, ना तो एक ही सीटी में सीझता है। यहाँ पर देखिए धनिया है, राई है, सौंफ है, दो प्याज है, हरी मिर्च है, सब छोटी चम्मच से एक एक चम्मच भर के ले लिए हैं। दो कटोरी आटा है, इसमें अजवाइन, मंगरेला, इसे कलौंजी भी कहते हैं, नमक स्वाद अनुसार, मिर्ची दे दिए एक चम्मच भर के। छोटी चम्मच से एक एक चम्मच अजवाइन मंगरेला दे दीजिएगा। यहाँ बटर का यूज़ कर रहे हैं, बटर बड़ा चम्मच से बहुत सारा दिए एक चम्मच भर के। अगर बहुत बड़ा चम्मच है तो एक चम्मच भर के दे, छोटा चम्मच है तो दो चम्मच डाल दे, अच्छा से मिला लें। इस तरह से हाथ में देखिए मुट्ठी बना के ऐसे यहाँ मतलब खस्ता बनेगा। अब बटर है तो बटर का यूज़ करेंगे, तेल का, मोम का, किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, घी का भी यूज़ कर सकते हैं। हल्का हल्का पानी देकर हम इसे सानेंगे, अच्छा सा डो तैयार करेंगे। डो एकदम अच्छा हार्ड होना चाहिए, इससे कि बहुत ही खस्ता बनेगा, सॉफ्ट बिल्कुल ना बनाएं, इसे क्रिस्पी और टेस्टी बनेगा। जब भी शाम को भूख लगी तो इस तरह से हल्का फुल्का नाश्ता तैयार कर सकते हैं। एक पाव आटे से बहुत सारा नाश्ता बन के रेडी हो जाएगा, बहुत टेस्टी और मज़ेदार भी बनेगा। चलिए हम लोग आटा को ढककर कुछ देर के लिए रखते हैं, मसाला तैयार करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई गरम करेंगे, चार बड़े चम्मच तेल डालेंगे। यहाँ पर साबुत धनिया डाल देंगे, साबुत खड़ा है सौंफ डाल देंगे, सब छोटी चम्मच से एक एक चम्मच भर के लिए राई वो डाल दे रहे हैं। अच्छा से जब चटक जाए तो इसमें राई डाल दीजिएगा, छोटी चम्मच से एक चम्मच राई है। राई लास्ट में दीजिएगा, बहुत जल्दी राई जल जाता है। हरी मिर्ची जो आपको दिखाए थे कट करके वो डाल दे रहे हैं। अब प्याज यहाँ पर जैसे हल्का सा मिर्च हल्का सा हरा हो जाए, हरा ही रहेगा, हल्का सा गोल्डन हो जाए तो तुरंत आप प्याज डाल दीजिएगा कट करके जो आपको दिखाए थे। नमक दे दीजिएगा ताकि सारे जल्दी से गल जाएंगे प्याज। नमक और हल्दी पाउडर कलर आने के लिए इसे अच्छा से भूनेंगे हम। राई से थोड़ा सा सौंधा सौंधा अच्छा खुशबू आता है और स्वाद लगता है। कलर चेंज हो गया, गोल्डन हो गया है। और जो हम लोग गाजर आपको दिखाए थे, एक गाजर लिए बड़ा सा, वो घस के डाल दे रहे हैं। इससे टेस्ट और फ्लेवर दोनों अच्छा आएगा, हेल्दी भी हो जाएगा। थोड़ा सा हम हेल्दी बना रहे हैं।
आलू जो हम लोग उबाल के रखे थे, चार बड़े, वो डाल दे रहे हैं अच्छा से। इसे मिक्स कर देंगे। दस मिनट मसालों को अच्छा से भूनिएगा ताकि अच्छा से स्वाद आ जाए। एक पाव यहाँ पर पनीर डाल लिए हैं, वो पनीर भी हम लोग डालेंगे यहाँ पे। इसे बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनेगा हम लोग का शाम का। पनीर को देखिए यहाँ घर का पनीर है, इसको फोड़ के अच्छा तरह से डाल रहे हैं। तीखा कम ज़्यादा अपने अनुसार बना सकते हैं, लेकिन ये सब तीखा ही अच्छा रहता तो स्वाद लगता है खाने में। स्पाइसी रहेगा तभी मज़ेदार लगता है खाने में। जब भी शाम को कुछ भूख लगे, हल्का फुल्का मन करे खाने का तो हेल्दी टेस्टी नाश्ता आप घर पे तैयार कर सकते हैं, बाज़ार से लाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको। अगर आपके पास घर का पनीर तो बाज़ार से भी पनीर ला सकते हैं। अब यहाँ पे दे रहे हैं हल्दी पाउडर, छोटी चम्मच आधा चम्मच, जीरा गोल की पाउडर आधा चम्मच, मिर्ची का पाउडर आधा चम्मच, और कस्तूरी मेथी का यूज़ कर रहे हैं, वो दे दीजिए एक चम्मच भर के, धनिया पत्ता काट के रख दीजिएगा, वो दीजिए हैं दो चम्मच। अदरक भी इसमें घस के हम डाल दिए हैं, क्योंकि अदरक से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, वो सब पहले ही दे दिए हैं, आपको दिखा दिए थे मसाला पहले ही हम। अदरक इंच इंच का टुकड़ा काट के दरदरा तो कूट के दे दीजिएगा। चलिए आटा का हम लोग को लो तैयार कर लिए थे, चलिए अब इसको बेलना शुरू करते हैं। कोई भी डिज़ाइन कोई भी शेप दे सकते हैं आप। हम इस तरह से शेप कट करके दे रहे हैं, चरखुट बना करके। आटा का स्नैक्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है और खाने में कोई नुकसान नहीं करता है। अगर ये स्नैक्स आपको पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें, कमेंट में भी बताएँ। इस तरह से देखिए हम बेलने के बाद पतला पतला बेले हैं, इस तरह से कट कर देंगे। इसमें अच्छा तरह से जो आलू का हम लोग पेस्ट तैयार किए इसको फीलिंग को भरेंगे। हल्का सा पानी लगा दीजिएगा, इसे अच्छा से चिपक जाएगा और बिल्कुल मुँह इसका नहीं खुलेगा। इस तरह से देखिए ठंडा करके ही फीलिंग को भरिएगा, इसे ख़राब हो जाता है। एक बड़ा चम्मच से भर दे रहे हैं, यहाँ पर छोटा चम्मच है इसलिए बार बार लेके भरे, एक चम्मच से भरिए अच्छा से तो खाने में मज़ा आएगा। इस तरह से भरने के बाद दबा दीजिए अगल बगल में और किसी चीज़ के सहायता से इसका खूबसूरत सा डिज़ाइन बना दीजिए और कोई भी शेप दे सकते हैं। इस तरह से देखिए खूबसूरत लग रहा है। अगर खूबसूरत रहेगा तभी तो सभी लोग देख देख इसे खाना शुरू करेंगे कि क्या है नया चीज़, क्या है। इस तरह से देखिए बच्चे बड़े सभी लोग खाते हैं। इस तरह जब भी कुछ खाने का मन करे तो थोड़ा नया नया डिज़ाइन बनाइए और घर में बैठ के खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा। एक तरह से समोसा जैसा है, बहुत ही खस्ता और टेस्टी बना है और गर्मा गर्मी इसे खाएँ क्योंकि बरसात का सीज़न है, बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। चटनी सॉस किसी के साथ खा सकते हैं आप। इस तरह से दो बना के आपको दिखा दिए हैं, मनचाहा आप आकार दे के बना सकते हैं और कहीं भी ले भी जा सकते हैं आप रास्ते में भी खाने के लिए।
और बहुत ज़्यादा हेल्दी क्योंकि इसमें कुछ मैदा वगैरह तो पड़ा नहीं है, सिर्फ आटा से हम लोग तैयार किए हैं। यहाँ पे बटर भी हम यूज़ किए हैं। किसी भी समय कभी भी आप खा सकते हैं, बच्चों को लंच में दे सकते हैं, ऑफिस ले जा सकते हैं। चलिए हल्का फुल्का हम लोग ये कढ़ाई में बहुत ज़्यादा तेल नहीं भर के डालें, ये हलवाई वाला कढ़ाई है जो कि हम लोग घर में रखते हैं। तेल को अच्छा से गर्म करके एकदम धीमा कर दीजिएगा, एकदम धीमा धीमा आँच पे इसको गोल्डन होने तक पकाइएगा उलट पुलट करके इसमें बहुत सारा एक बार में आ जाता है। इसलिए इसे कढ़ाई में हम यूज़ कर रहे हैं। एक बार में पाँच पीस छः पीस इसमें आता है। धीमा ये आँच पे यूज़ करें। यहाँ पे सफोला तेल का यूज़ कर रहे हैं हम, कड़ुआ तेल में नहीं बना रहे हैं। आप कोई भी तेल में बना सकते हैं, लेकिन तेल को पहले अच्छा से गर्म करके एकदम धीमा कर दीजिएगा और धीमा धीमा आँच पे छः से सात मिनट इसे पकाइएगा तो बहुत अच्छा तरह से पकेगा और खूब सुंदर इसका खूब अच्छा टेस्ट आएगा और देखने में भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। एक चुट्टा लिए, चुट्टा की सहायता से पलटे हैं क्योंकि बहुत सारा है, इसमें टूटे फूटेगा भी नहीं और नहीं इसका फीलिंग बाहर आएगा। और धीमा धीमा आँच में एकदम बहुत अच्छा से गोल्डन होगा। जब तक एक तरफ हम और फीलिंग तैयार करेंगे, जब तक इसको होने देंगे हम लोग। बहुत जल्दी बन जाता है ये, बहुत कम में हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनने वाला रेसिपी है ये, आप बना के इंजॉय कर सकते हैं। दोनों तरफ इस तरह से उलट पुलट के धीमे धीमे आँच में पकाइए। देखिए कितना खूबसूरत कलर आ गया है। आप इसे चटनी सॉस, राई की चटनी के साथ किसी भी चीज़ के साथ खाइएगा तो इसका स्वाद दुगना हो जाएगा। एकदम धीमा आँच में हम बना रहे हैं और निकालते समय आँच को हमेशा तेज़ कर दीजिएगा, इसे तेल बिल्कुल नहीं पीता है ये। कोई भी नाश्ता निकालते समय तेज़ कर दीजिएगा तो तेल बिल्कुल आपको बर्बाद नहीं होगा। देखने में जितना खूबसूरत उतना खाने में भी टेस्टी है। इस तरह से बनाइए। इस तरह से सारे बन चुके हैं। देखिए कितना सारा नाश्ता बन के रेडी हुआ है। अब आपको तोड़ के दिखा रहे हैं। देखिए फीलिंग दिख रहा है ना, खाइए एंजॉय कीजिए।